हर हर महादेव मित्रो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप अच्छे होंगे एबम मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि जिन लोगों का नाम वाई अक्षर से सुरू होता है तो उनकी रासी क्या होगी दोस्तो यदि आप यह तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबम वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए अब वीडिय आपको बता दे वाई नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में बहुत जयादा आसा वादी होते हैं ये अपने जीवन के यात्रा में अपने आने बाले शमय से बहुत जयादा उमेद बहुत जयादा आसा करते हैं एबं कभी भी अपने जीवन में अपने वर्तमान समय को या अपने आने बाले समय को बरबाद करना अपने समय का मिस्यूज करना पसंद नहीं करते हैं ये हमेशा अपने जीवन में मेहनत करना परिस्रम करना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं ये कभी भी अपने जीवन में अपने आपको मेहनत से परिस्रम से दूर न स्वक्ष होते हैं इनका जो मन होता है वो एकदम पवित्र गंगा के जैसे होता है इनके मन में किसी भी इंसान के लिए कोई भी छल कपट या कोई भी धोखा धड़ी नहीं होता है ये हमेशा अपने जीवन में लोगों की सहायता करना लोगों की सेवा करना बहुत जयादा पसंद करते हैं इबं हमेशा अपने जीवन में अपने जीवन के हर समय में समाज सेवा ये अबश्य करते हैं मित्रों आपको बता दे इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो मेहनती परिस्रमी होने के अलाबा बहुत जयादा भागे साली होते हैं इसलिए इस नाम के अधिकतर लोग जो होते हैं वो सरकारी पदों पर आसीन होते हैं दोस्तों आपको बता दे इस नाम के जो भी जातक होते हैं उनकी जो किस्मत होती है वो बहुत जयादा अलग प्रकार्की होती है सामाने लोगों की तुलना में ये एकदम अलग स्थिती में होते हैं एबम इस कारण से ये हमेशा अपने जीवन में बहुत ज्यादा तरक्की करते हैं दोस्तों आपको बता दे इस नाम के जो भी जातक होते हैं यदि कभी अपने जीवन में और सफल हो जाते हैं यदि ये सफल नहीं होते हैं तो सफल होने के लिए ये दुबारा से बहुत ज्यादा प्रिस्रम करते हैं बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं इस नाम के जो जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीबन में अपने आपको छल कपट इबम इर्शिया द्वेश से खुद को दूर रखते कभी भी अपने जीवन में छल कपट करने बाले लोगों की संगती में जाना पसंद नहीं करते हैं मित्रों इनके जीवन में मित्रों की जो संख्या होती है वो बहुत ज्यादा कम होती है क्योंकि ज्यादा दोस्ती करना ये पसंद नहीं करते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने सुरक्षा को ये सबसे पहले एबम सबसे जयादा पसंद करते हैं, एबम कभी भी अपने जीवन में अपने सुरक्षा के साथ में कोई भी समझोता करना ये पसंद नहीं करते हैं. मित्रो आपको बता दे इस नाम के लोगों से यदि इनके जीवन में कोई भी गलती हो जाती है कोई भी मिस्टेक हो जाता है तो उस गलती को दोहराना ये पसंद नहीं करते हैं एब हमेशा ये प्रयास करते हैं कि जो गलती हमसे हो गई है उस गलती से हम अपने आपको हमेशा बहुत ज्यादा दूर रखे हैं, लेकिन ये तो कुछ अच्छी बाते हो गई, पॉस्टिब बाते हो गई, अब थोड़ी बहुत निगेटिब बाते जान लेते हैं, किस नाम के लोगों में नकारातमक गुन क्या सब होता है, दोस्तो वाई नाम वाले जो भी जातक होते हैं, किसी और इंसान के बीचारों को महत्तो नहीं देते हैं, एबम हमेशा अपने जीबन में अपने बीचार को, अपने दृष्टी कोन को सबसे पहले एबम सबसे जयादा महत्तो देते हैं, मित्रो वाई नाम वालों के बाड़े में इतनी जानने के बाद, यदि हम ये जानना कि इस नाम के जो भी जातक होते हैं, उनकी रासी क्या होती है, दोस्तों देखिए, इस नाम के जो जातक होते हैं, तो इनके अंदर सिर्फ इंगलिस अलफाबेट से ये कहना कि इनकी ये रासी हो जाएगी, वो संभब नहीं होता है, क्योंकि इस नाम के जो जातक होते हैं, ये या यो ये या यो इन दोनों से सुरू होता है तो उनकी जो रासी होगी वो धनू रासी होगी एब हम उनकी रासी के जो स्वामी होंगे वो गुरू बिरस्पती होंगे ये तो हो गया दो अक्छर के नाम का रासी इसके बाद अक्छर तो और भी हैं तो इसके बाद जिन ल यू से यूसुफ और जो यी होते हैं इससे आप भी कोई नाम देख लेना अगर आपका नाम यी अक्षर से सुरू होता है तो आपकी जो रासी है वो हो जाएगी ब्रिश्चिक और आपके रासी के जो श्वामी होंगे वो मंगल होंगे तो इस दोनों बातों को आप ध्यान से सुनने जिनकी रासी ब्रिश्चिक होगी उनका नाम या, यी और यू या से यासीन, यू से यूसुफ इस प्रकार के लोग हो जाएंगे और जो धनू रासी के लोग होंगे तो उनका नाम सुरू होगा ये या यो इन दोनों अक्षरों से और धनू रासी के जो स्वामी होत अगर इतनी बातों को सुनने के बाद भी आपके मन में कोई भी संका या कोई भी संकोच या कोई भी प्रश्न हो तो वीडियो के नीचे में कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करें और मैं आपके संकोच आपके संका को दूर करूंगा दोस्तों मुझे उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी एबं आप तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में वाइटी पुरुषत्तम को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबं वीडियो के नीचे में आप अपने इस्ट देवता का नाम कमेंट अबश्य करतें एबं वीडियो हर जगा सेयर करतें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद